बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम Inflation का टॉपिक शुरू कर चुके हैं और उसमें हमने डिटेल के साथ Inflation की बेसिक्स को अंडरस्टैंड करने की कोशिश की है। अब हम Inflation की मेजरमेंट के ऊपर स्विच करते हैं, यानी कि Inflation का मेजरमेंट कैसे होता है। अब मेजरमेंट का जो फार्मूला है वो तो हमें क्लियर है, हमने डिफरेंट तरह के Inflation रेट्स का फार्मूला जो है वो आ, पिछले लेक्चर में एक्सप्लेन किए। लेकिन अब हम ये कहते हैं कि उधर हम लिख देते थे P, P twenty twenty three, P twenty twenty. तो पी से क्या मुराद है? कहा था कि जनरल प्राइस लेवल, लेकिन जनरल प्राइस लेवल तो डिफरेंट तरह के होते हैं। अब चूंकि चार तो मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया, GDP deflator, consumer price index, wholesale price index और सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स। इसमें दो काफ़ी ज़्यादा यूज़ होते हैं, GDP Deflator और कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, तो इनको मैं ज़रा डिटेल में डिस्कस करना चाहूँ। अब GDP Deflator, जैसे कि इसके टर्म से ही आपको समझ आ रहा है कि इसमें जीडीपी आएगा, तो पहले हम जीडीपी को डिफाइन कर लेते हैं, जो कि I am sure कि आपने मैक्रो इकोनॉमिक्स के कोर्स में पढ़ा होगा, लेकिन आपको जस्ट रिवाइज करने के लिए कि जीडीपी क्या होता है। Gross domestic product which is the market value of all final goods and services produced within a country in a given period of time. यहां इंपॉर्टेंट ये है कि मार्केट वैल्यू लेनी है। मार्केट वैल्यू का मतलब है वो फाइनल प्राइस जो कंज्यूमर पे करता है किसी भी गुड्स एंड सर्विस की। तो सारी गुड्स एंड सर्विसेज की फाइनल प्राइसेस की बेस पे मार्केट वैल्यू निकाल लें और उसको सम कर लें तो ये जीडीपी बनता है। और फिर याद रखें इसमें सिर्फ फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज होनी चाहिए, यानी कि जो फिनिश्ड गुड्स होती हैं, जो कंज्यूमेबल गुड्स होती हैं, इंटरमीडिएट गुड्स और रॉ मटेरियल इसमें डायरेक्टली इंक्लूड नहीं होता। फिर हमने गुड्स भी लिखा है, सर्विसेज भी लिखा है, उसका मतलब यह है कि जीडीपी में हर तरह की ट्रांजैक्शन शामिल होती हैं, गुड्स से रिलेटेड भी और सर्विसेज भी, लेकिन रियल वाली, फाइनेंशियल वाली नहीं। और जब हम कहते हैं प्रोड्यूस्ड, तो याद रखें ये ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है, यानी कि जो आपकी इकोनॉमी के अंदर प्रोड्यूस होता है, वो नहीं जो आपकी इकोनॉमी में कंज्यूम होता है, वो तो वो भी हो सकता है जो आप इंपोर्ट करते हैं, वो आपकी जीडीपी का तो हिस्सा नहीं होता। जीडीपी में वो वाले आइटम शामिल होते हैं और वो वाली कंजम्पशन शामिल होती है इवन जो आपके कंट्री के अंदर ही प्रोड्यूस हुई हो। और दूसरा ये है कि पुरानी चीजें इसमें इंक्लूड नहीं होती। अब हम फर्क करते हैं नॉमिनल और रियल जीडीपी के अंदर। याद रखें जीडीपी एक मॉनेटरी मेजर है। मॉनेटरी मेजर का मतलब ये होता है कि उसका फाइनल नंबर किसी करेंसी में आता है, चाहे वो करेंसी रुपी हो चाहे वो करेंसी डॉलर में हो। जब आप डोमेस्टिकली अपनी जीडीपी एस्टिमेट करते हैं हर साल तो आप रुपी में करते हैं, पाक रुपी में।
लेकिन जब आप इंटरनेशनल कंपैरिजन्स करना चाहें तो आप उसे डॉलर में कन्वर्ट भी कर देते हैं। बहरहाल ये डॉलर में हो या रुपी में हो, होता क्या है, मॉनेटरी मेजर, यानी कि मनी की फॉर्म में मेजर किया जाता है। लेकिन मॉनेटरी मेजर होने की वजह से अगर आप जीडीपी को देखें तो आप ये जज नहीं कर सकते जस्ट जीडीपी के नंबर को देख के कि आज 2023 में जीडीपी का जो नंबर है और जो 2022 में जो जीडीपी का नंबर था, इन दो नंबर्स के दरमियान जो डिफरेंस है, ये डिफरेंस किस वजह से आया है? क्या प्रोडक्शन ज्यादा हो गई है? क्योंकि जीडीपी की डेफिनेशन में प्रोडक्शन है, लेकिन चूंकि ये मॉनेटरी मेजर भी है, कहीं ऐसा तो नहीं कि सिर्फ मनी वैल्यू चेंज हो गई है, यानी कि प्राइसेस चेंज हो गई हैं, जबकि पीछे इकोनॉमिक एक्टिविटी या प्रोडक्शन का लेवल वही का वही है। इसका मतलब है ये कंफ्यूजन हो सकती है। इस कंफ्यूजन की वजह से जो है वो इकोनॉमिस्ट जीडीपी के उस नंबर में इंटरेस्टेड होते हैं जो प्राइसेस को कांस्टेंट रख के मेजर किया जाए, क्योंकि प्राइस की चेंज होने से भी जीडीपी चेंज होती है, प्रोडक्शन या प्रोडक्शन का लेवल चेंज होने से भी जीडीपी चेंज होती है। तो इकोनॉमिस्ट उसमें इंटरेस्टेड होते हैं जो प्राइस की वजह से जीडीपी ना चेंज हो रही हो, बल्कि प्रोडक्शन के लेवल की वजह से चेंज हो रही हो। तो ज़रूरी है कि नॉमिनल और रियल जीडीपी में फ़र्क किया जाए। अब नॉमिनल जीडीपी क्या होता है? चूंकि हम कह रहे हैं market value of all goods and services, तो एक साल के अंदर जो भी गुड्स एंड सर्विसेज जो प्रोड्यूस हुई हैं एक मुल्क के अंदर एक साल के अंदर, उसकी जो मार्केट वैल्यू है, यानी कि उसी साल जो उन गुड्स एंड सर्विसेज की प्राइसेस हैं उनको उनसे मल्टीप्लाई करें तो मार्केट वैल्यू आ जाएगी। तो जो market value of goods and services है वो करंट प्राइसेस पे बेस करती है, वेयर एज रियल जीडीपी जो है ये प्राइसेस में मॉनेटरी मेजर में टेक्निकली होती ही नहीं है, बल्कि ये क्वांटिटीज की फॉर्म में होनी चाहिए, क्योंकि जब आप मॉनेटरी मेजर में जाएंगे तो फिर तो प्राइस बीच में आ जाएगी, तो फिर समझ नहीं लगेगी कि इकोनॉमी में प्रोडक्शन बढ़ गई है या इकोनॉमी में प्राइसेस बढ़ गई हैं। लेकिन क्वांटिटीज को मेजर करना बड़ा मुश्किल काम है कि आप दुनिया में, पाकिस्तान के अंदर हजारों किस्म की चीज़ें बन रही हैं और उनके यूनिट्स भी डिफरेंट हैं, कोई केजी में प्रोड्यूस होता है, कोई किलोमीटर्स में, कोई मीटर में, कोई किस स्केल में, कोई किस यूनिट में प्रोड्यूस होता है, आप उनको इकट्ठा नहीं कर सकते। तो नतीजा यह है कि मॉनेटरी मेजर भी बनाना है और प्राइस के चेंज होने का इफेक्ट भी साइड पे करना है। तो फिर क्या करेंगे? फिर हम ये करेंगे कि हम कांस्टेंट प्राइस जीडीपी एस्टिमेट कर लेते हैं और उसको कहते हैं ये हमारी रियल जीडीपी है। और कांस्टेंट प्राइस जीडीपी का कॉन्सेप्ट ये है कि जब आप इस साल करंट, कोई भी करंट ईयर, उसकी जब आप प्रोडक्शन को मार्केट वैल्यू बनाने के लिए प्राइसेस से मल्टीप्लाई करें तो वो प्राइसेस उसी साल की ना लें बल्कि पीछे किसी बेस ईयर की लें, जिन्हें हम कहते हैं कांस्टेंट प्राइसेस। तो फिर जो रियल जीडीपी का नंबर आएगा वो रियल जीडीपी होगा। तो रियल जीडीपी का फार्मूला बना लेते हैं। रियल जीडीपी का फार्मूला होता है nominal GDP divided by price index.
अब ये जो प्राइस इंडेक्स है ये GDP Deflator होता है। तो यहीं से हम फार्मूला प्राइस इंडेक्स का भी डिराइव कर लेते हैं कि price index in a given year is equal to price of market basket in a specific year, कोई भी साल ले लें, divided by price of market basket in the base year multiply by 100। ये जो प्राइस इंडेक्स आएगा ये आपका GDP Deflator की वैल्यू होगी उस साल के लिए जिस साल के लिए आप ये मेजर कर रहे हैं, और ये रिलेटिव चेंज बताता है प्राइसेस का, जनरल प्राइस लेवल का compare to the base period. तो जो GDP Deflator है, अब फाइनली उसका फार्मूला हमारे सामने आ गया कि GDP deflator is equal to nominal GDP divided by real GDP multiplied by 100। ठीक हो गया। या इसको प्रैक्टिकली मेजर करने के लिए हम फार्मूला यूज करते हैं GDP deflator is equal to nominal GDP या current price GDP divided by constant price GDP multiplied by 100। ये रिलेटिव चेंज मेजर करेगा आपका करंट पीरियड का relative to base year. Thank you.